आप सभी का स्वाज़त है अब देख सकते हैं अभी हम राची का रिल्वे इस्टेशन पर है राची से पाकूर की जर्नी है आईये तो चलते हैं अंदर के तरह यह देख सकते हैं प्लेटफरम का कुछ कुछ सुरत लुप अब देख सकते हैं अब देख सकते हैं ट्रेन हमारी आ चुकी है प्लेटफरम संकिया एक पे कमाख्या एक्सप्रेस इसी ट्रेन से हम लोग सफर करके पाकूर तक जाएंगे यह कमाख्या तक जाती है तो आपको कमाख्या तक जाती है तो आए वीडियो इंज्वाय करते हैं तो आईये हम अंदर चलते हैं अंदर का व्यू भीकाते हैं देख सकते हैं आप राची जक्सन से हमारी ट्रेन निकल चुकी है यह गाइस कमेंट में बताएंगे और आप देख सकते हैं ट्रेन उतनी भीड नहीं है और यह सीधा हम मिलेंगे आपसे पाकूर क्योंकि रात काफी हो चुका है तक्रीबन रात को आठीज में रांची जक्सन से यह प्रस्थान हो जाती है टाइम पे जाती है अच्छी ट्रेन है बिल्कुल अच्छी है यहां अभी लॉक्डाउन में वन धीट है इसके होज़ा से यहां फोला साई एक तीकत हो रहा है जोगी के अज़र सीक्समर बोगी में इस सीक्स में जो सीट नम्मर है वो जो मेट चुका है खतम हो चुका है इसके वज़ा से बोड़ी क्या बोलते हैं व्यात्री को परसानी हो रही है तो गाइस बहुत सा मैनेज करें और कमेंट में जरूर बताएगा तो आईए हम प्रेन के जरनी आपको बताएंगे तो पेन देख सकते हैं यहाँ पर एक बैसिन दिया गया है और यह सामने एक मेरर है जो आप यहाँ दोकर और ऱ इस बारता बदेखा लेते हैं यह पधिन को यहां भी एक मेरर है और यहां भी बेसिंग है पहनी हाथ दोने के लिए बहुत ही अच्छा है मेरर बहुत ही बड़ा लगाया गया है और क्या बस थोड़ा सा ट्रेन में प्रोब्लम है तो यह हम बहार चलते हैं देख रहा है कि यह पुरी सीट खाली है अब आपको दिखाने क यहां पूरी बोगी अच्छी नहीं भरी होई है पसिंज़र और देख रहे है यहां चार्जिंग के लिए बैंट दिया गया है त्सक्तिंग लोगा曱 आप्रक के सामने भी देख सकते हैं वहां भी चार्जिन पॉइंट दिया गया है वहां 2016 कर सकते है क्छी किसी त्रह कि अगर कुछ किरिम का इस तरह का कुछ नजा रहा है कि लिए दोस्तों आप प्लापी हो चुकी है इस इस बार अव्श रहा है भी श्यूद्ब जब शुक लाँ है फिर मुनते हैं आप से सुभ कर दो आप संगा कि दोस्तों यह देख सकते हैं इस्टेशन कर कुछ लुक है जो अंधेरा ही है पता नहीं कौन से इस्टेशन से गाजी गाड़ी गुजर रही है और यह आपके सामने सभी लोग रात काफी हो चुकी है इसलिए सभी लोग सो रहे हैं सीधा हम मिलते हैं पाकुर दोस्तों यह देख सकते हैं हम लोग पाकुर पहुचने वाले हैं और सुबह का इतना ही खुबसूरत नजारा है यह ट्रेन से बाहर का हर्याली आप देख सकते हैं वह खुबसूरत लुक है तो गाइस कमेंट में बताईएगा अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीस सब्सक अब देख सकते हैं हम लोग पाकुर इस्टेशन पहुच चुके हैं और यह ट्रेन अब यहां से आगे कि ओर चल चुकी है दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक की बाई एंटेक्ट केर यह देखिए पूरा पानी भरा हुआ है यह देखिए हम लोग नाओं में घूम रहे हैं यह पानी